आज हम बना रहे हैं व्रत में खाये जाना वाला एक बहुती मज़ेदार सा आलू का नाश्ता जिसका खटा, मीठा, तीखा टेस्स आपको बेहत पसंद आएगा साथ ही हम बनाएंगे इसके एक स्पेशल चटनी जो इन्ही के साथ में बनाई जाती है और खाये जाती है यह है फराली आलू पैटिस जिसे मज़े से घर पे सिंपल इंग्रिंट से बना कर आप एंजॉय कर सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने हाँ पर चार मीडियम साइस के आलू को बॉयल कर लिया है इन्हें हम एकदम अच्छे से बॉयल करने के बाद में छील लेंगे और ठंडा होने के लिए रखेंगे उसके बाद हम यहाँ पर इसे कद्दू कस करेंगी हमारी स्टफिंग के काम में आएगा केल से चिकना कर लिया है उसके बाद में से हम अच्छे से खुब इसके मतेंगे ताकि इसके निदा कोई भी लंप न रहे आलू का और इकदम पॉफेक्ट हमारा यह चिकना डो बनकर आ जाए इस तरह से डो मारत तयार हो चुका है अभी हम स्टफिंग के लिए हाँ पर जो हमने आलूर बजाया कर रखा था उसमें हम एक चम्मच हरी मिट्च का पेस्ट डाल देंगे के साति मैंने एक चम्मच हम बर के यहाँ पर यह काजू भी ढाल देंगे बारिक चौप कर लिया है अभी इसमें डाल देंगे 1-4 cup अभी करीब ये सूखा वाला नारेल आप फ्रेश नारेल भी कद्दू कस करके डाल सकते हैं और धेट सारा फ्रेश धनिया डाल दीजिए अभी हम यहाँ पर इन सभी चीजों के बाद में इसमें खाने वाला जुबरत का नमक होता है वह डाल देंगे टेस्स के कोडिंग डाले थोड़ा सा मिया पर काले मिश का पावडर भी डाल देंगे तो इस तरह से थोड़ा सा खटापन देने के लिए इसमें नीबू का रस्पी जरू डालें और साथ इसमें हम फ्रुवी सी चीनी भी डाल देंगे जैसा कि यह नहीं बताया था कि इसमें खटा, मीठा, तीखा, बहुत ही बड़ी आ बैलेंस फ्लीवर होता है जो आपके टेस्ट पर को बहुत ही पसंद आएगा इस तरह से हम सभी चीजों को बहुत ही जैंटे मिक्स कर लेंगे और इस तरह से हमारे पास में यह स्टफिंग तयार हो जाएगी तो इस तरह से देखिए एक बॉल शेप में आ जाएगी तो हमारा डो भी तयार है स्टफिंग भी हमारी तयार हो चुगी अभी हम यहाँ पर स्टफिंग के छोटे-छोटे से बॉल्स बना के तयार कर लेंगी तो जैसा कि मैं आपको वीडियो में बता रही हूं इस मटीयल से हमारे पास करीब 10 से 11 पैट्रिस बनके तय अब मैंने हातों थोड़ा से ग्रीज कर लिया है और जो हमने डूर बनाया था प्लेन आटे का उसमें से हम थोड़ा सा पार्ट ले लेंगे और उसका एक बॉल बना लेंगे और इसको थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे ताकि हम इसे अच्छे से स्टफ कर सकें जिस तरह सी कच कर लिया है इस तरह से हमने से अच्छे से सील कर लिया है खुबचे से चिकना कर लिया सभी बॉल्स को इसी तरह से हम तैयार करेंगे तो मैं आपको वापस से बता देती हूं कि इस तरह से देखिए जो डो वाला पार्ट हो थोड़ा ज्यादा होना चाहिए और पैटिस बन कर आएं इस तरह से पैटिस तयार हो चुकी है अभी हम यहाप पर इसको और से क्यूर करने के लिए वापस अरारूट पावडर से ही इसे कोट कर लेंगे बहुत ही पतली सी कोटिंग आपको यहाप इसमें लगानी है और जो एक्स्रा कोटिंग होगी इसे हम आत जोब करेगी बहुत ही अच्छा टिप है चट्टी के लिए हमने फ्रेश तहीं डाल दिया साथ इसमें पीनट्स डाल दें और इसमें हमने टेस्के कोटिंगी हरीमिश डाल दी है अभी इसमें डाल दें थोड़ा सा जीरा यदि जीरा वरत में खाते हैं तो जरू डालें ऌश से ध्य wall दी है में पें मीडियम पर पतील को गरम कर लेंगे और इसके और चार से पांच प्रेस दीएं की और एक बशन वहां से घृट। कर लेना है ताकि इन सब ही तरफ से अच्छे से इवन कलर आए और हमारी पैटिस खूब सुरत बन कर आए इस तरह से बहुत ही बढ़िया हमारी पैटिस फ्राय हो रही है फ्रेम को आप मीडियम पर ही रखें ताकि अरारूट जो हमने डाला है अच्छे से फ्राय हो जाए और क्रिस्पीनेस इसके अंदर आए इस तरह से इन पैटिस को बना के फ्रेज में भी रख सकते हैं और अच्छे से कंटेनर में रखें ढखके उसके बाद में जब मन चाहे तब आप इने इस तरह से फ्राय कर सकते हैं तो देखिए कि इतना बढ़िया कलर इनका आ चुक है अब आपको पसंद आती है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें फेस्बूक पेज को फॉलो करें ताकि हम इसी तरह कि आपके लिए रेसिपी लाते रहें तब तक एंजॉय करें फाराली पैटिस मिलते हैं नेक्स रेसिपी में तैंक यू